नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस चैनल पर। आज हम देख रहे हैं जीव विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं। ऑलरेडी इस पर कई वीडियो बन चुके हैं, उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए आज का प्रश्न हम शुरू करते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम पूछा गया है। साइट्रिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल। और सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है दोस्तों वो है एस्कॉर्बिक अम्ल। इस तरह का प्रश्न पूछा जाएगा तो याद रखना है, विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल। अब अगला प्रश्न पूछ रहा है, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता? क्या पूछा है? नहीं, भंडारित नहीं होता है। Vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E. तो ऑप्शन सी विटामिन डी जो है, विटामिन डी जो है वो शरीर में भंडारित नहीं होता है, ठीक है। और बाकी vitamin A, vitamin C, vitamin E ये सब शरीर में भंडारित होता है, लेकिन विटामिन डी शरीर में भंडारित नहीं होता, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? ए, सी, के, ई। तो विटामिन ए जो है वो प्रतिरक्षा प्रदान करता है, विटामिन ए जो है वो प्रतिरक्षा प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो घुलनशील मतलब जो जल में घुल जाता है, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin C. Vitamin C जो है वो जल में घुलनशील होता है, ठीक है, विटामिन सी। जबकि विटामिन ए, डी, ई ये घुलनशील नहीं होता है और विटामिन सी जो है वो घुलनशील होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो प्रातःकालीन धूप में प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो धूप का संबंध जो है वो विटामिन डी से है, तो option D vitamin D right answer है, ठीक है। धूप से मानव शरीर में विटामिन डी की प्राप्ति होती है। अगला प्रश्न है, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? बेसिक सा प्रश्न है। Vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E. सभी को पता है कि विटामिन डी की प्रचुरता होती है मछलियों के यकृत के तेल में, ठीक है। तो इसलिए विटामिन डी की परिपूर्णता के लिए मछलियों के यकृत का तेल का भी उपयोग किया जाता है और इसके अलावा धूप का उपयोग किया जाता है, मतलब धूप लिया जाता है। अगला प्रश्न है, कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम है? हड्डी calcium, vitamin D, vitamin B, vitamin C. तो विटामिन डी जो है उसका रासायनिक नाम है दोस्तों कोलेकैल्सीफेरॉल, ये याद रखना है। विटामिन डी का रासायनिक नाम है कोलेकैल्सीफेरॉल। ठीक है, अगला प्रश्न, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल, रिबोफ्लेविन, पायरिडॉक्सिन, टोकोफेरॉल। तो विटामिन डी, विटामिन डी जो है टोकोफेरॉल, यह है विटामिन ई का रासायनिक नाम। और कोलेकैल्सीफेरॉल विटामिन डी का है और विटामिन ई का टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल, ये याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। इसमें कुछ इस तरह से प्रश्न है जिसमें पूछा गया है कि विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? दांतों के विकास के लिए, कार्बोहाइड्रेट उपापचयन के लिए, लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया में, उपकला ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए। और राइट आंसर है वो है विटामिन सी, लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया में विटामिन ई विशेषता महत्वपूर्ण है। याद रख लीजिए, लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया के लिए विटामिन ई का विशेष महत्वपूर्ण स्थान है। प्रश्न क्रमांक अगला देखते हैं, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा एक रक्त के स्कंदन में कार्य करता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin K. तो विटामिन के जो है वो रक्त के स्कंदन में कार्य करता है। ठीक है, अगला प्रश्न, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? Vitamin K, vitamin D, vitamin E, vitamin C. Answer इसका भी विटामिन के है। थक्का जमना मतलब जमना, रक्त का जमना। आपको अगर कभी लगा हो तो बहता है खून शुरू में, फिर कुछ देर बाद वो जम जाता है वहां पर रक्त, वो विटामिन के के कारण है और ये एक आवश्यक चीज है। अगर विटामिन के की कमी हो तो रक्त का थक्का नहीं जमेगा और शरीर से रक्त निकलता रहेगा और ये बहुत ही नुकसानदायक हो सकता है। तो विटामिन के आवश्यक है रक्त के थक्के जमने के लिए। फिर से वही प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी विटामिन की खून के जमने में आवश्यकता होती है? Vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K. अभी पिछले प्रश्न में बताया विटामिन के के कारण रक्त का थक्का जमता है, रक्त का स्कंदन होता है, तो विटामिन के इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? ताड़ का तेल, नारियल का तेल, गेहूं अंकुर का तेल, राई का तेल। तो विटामिन ई के लिए गेहूं अंकुर का तेल सबसे अच्छा स्रोत है इन चारों में से। विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत है गेहूं अंकुर का तेल, ठीक है, और मछली का तेल जो है वो विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत है। अगला प्रश्न है, दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? प्रोटीन, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट, खनिज। तो दांतों में कैल्शियम होता है जो कैल्शियम से ही बना होता है। हमारे दांत और हड्डियों में भी कैल्शियम ही होता है, जिसका संकेत जो है वो सी ए है, ठीक है। तो दांत और हड्डी कैल्शियम से ही बने होते हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? क्लोरीन, फ्लूओरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो दांतों की विकृति मतलब दांतों का टेढ़ा मेढ़ा हो जाना, ये किससे संबंधित है इन चार ऑप्शंस में से? ऑप्शन बी जो है फ्लूओरिन। फ्लूओरिन का संबंध दांतों की विकृति के साथ है, ठीक है। तो फ्लूओरिन के कारण ही दांत की विकृति होती है, दांत का टेढ़ा मेढ़ा बड़ा होना, ये सब फ्लूओरिन के कारण होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं जिसमें पूछा गया है कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? सोडियम, गंधक, पोटेशियम, लोहा। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए ऑप्शन सी पोटेशियम जो है वो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक खनिज है और इसका संकेत वो है के। के जो है इसका संकेत होता है और ये हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्या? पोटेशियम। पोटेशियम महत्वपूर्ण है हृदय की धड़कन कंट्रोल करने के लिए। अगला प्रश्न है, सागरी खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? लोहा, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। सागरी मतलब समुद्री खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? महत्वपूर्ण स्रोत है आयोडीन का। आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है समुद्री खरपतवार, वहीं से आपका नमक बनता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? शैवाल, सेम, मूली, गेहूं। तो शैवाल जो है वो आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है और यही काई, काई जो होता है वही शैवाल है जो हरा हरा दिखता है, काई जिसमें फिसलन भी होती है, वही होता है शैवाल। और ये जो सागरी खरपतवार या सागरी शैवाल होता है उसमें आयोडीन की प्रचुर प्रचुर मात्रा होती है। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है उपस्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व क्या है? Magnesium, calcium, zinc, silicon. थोड़ी देर पहले ही बताया कि हमारे दांत और हड्डियां जो है वो बनी होती हैं कैल्शियम से, तो यहाँ पे उसका राइट आंसर होगा कैल्शियम, जिसका संकेत होता है सी ए, ठीक है। तो रसायन से ही संबंधित है जीव विज्ञान भी। कैल्शियम जो है वो उपस्थित तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक होता है। कैल्शियम की कमी से इसमें हड्डियों से संबंधित बीमारी हो सकती है जो विटामिन डी की कमी से होता है। तो कैल्शियम जो है एक आवश्यक तत्व है हड्डियों के निर्माण और संपोषण के लिए, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें पूछा गया है कि कैल्शियम की आवश्यकता निम्नलिखित में किस निमित्त है? मांसपेशियों के कार्य करने, खून जमने, हड्डियों के विकास, उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन डी दे दिया है उपरोक्त सभी, तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन हड्डियों के विकास आपको कंफर्म है कि कैल्शियम का संबंध हड्डियों के विकास से है और दांतों के विकास से है, तो यहाँ पे उपरोक्त सभी दिया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है दोस्तों वो है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कैल्शियम की आवश्यकता इन तीनों चीजों में होती है। इस तरह से आज का वीडियो समाप्त होता है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक कीजिए। और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन करके रखिए ताकि जब भी नए वीडियो आए तो आपको जानकारी मिलता जाए। इस वीडियो के अंत में आपको अन्य वीडियोस का लिंक भी मिल जाएगा, इस स्क्रीन पर ही उसे आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।